मैं डॉक्टर Amit Bhatnagar पंतनगर कृषि विश्वविद्यालय में सस्य विज्ञान विभाग में प्रोफेसर के पद पर कार्यरत हूँ और इस चैनल के माध्यम से मेरा ये प्रयास है किसानों तक सही जानकारी पहुँचे, रिसर्च फाइंडिंग्स पहुँचे, जो नए नए अनुसंधान कार्य हो रहे हैं वो उन तक पहुँचे ताकि उसका लाभ वो अपनी खेती में ले सकें। आज जो मैं बात करना चाहता हूँ वो ये है कि जिप्सम का सही प्रयोग कैसे किया जाता है। कहीं जिप्सम को हम भूमि सुधारक के रूप में प्रयोग करते हैं, जो भूमि का चिपचिपापन है, जो मिट्टी चिपकती है उसके लिए प्रयोग करते हैं, और कहीं जिप्सम को हम सोडियम की मात्रा को कम करने के लिए करते हैं, जहां भूमि सोडिक होती है, ज़्यादा क्षार बन रहा है, उसको कम करने के लिए करते हैं। तो दोनों ही चीज़ों में अगर हमको प्रयोग करना है तो हम इसका प्रयोग कैसे करें, ये एक भ्रम बना रहता है कि हमें कैसे जिप्सम का प्रयोग करना है, कब हमें मिट्टी को भुरभुरा बनाने के लिए प्रयोग करना है, कैसे करना है, और कब हमें सोडियम की मात्रा को प्रयोग करना है, कैसे करना है और उसका क्या तरीका होगा। तो आज मैं इसी बात पर चर्चा करूंगा। पहले हम जिप्सम को समझें, जिप्सम क्या है। जिप्सम एक नेचुरल डिपॉजिट है, प्राकृतिक रूप से मिलता है, मिट्टी के अंदर रहता है, और इसका जो फार्मूला है वो होता है सी ए एस ओ फोर, और इसमें दो जो अणु है वाटर के रहते हैं, तो इसके अंदर हमारा यह दो पोषक तत्व होते हैं, एक कैल्शियम होता है और एक सल्फर होता है। तो ये बड़े आवश्यक पोषक तत्व हैं दोनों ही, और लेकिन ये पानी में धीरे-धीरे घुलता है, बहुत तेजी से नहीं घुलता है। इसकी जो प्रक्रिया है पानी में धीरे-धीरे घुलने की होती है। अब ये जो जब हम इसको मिट्टी में डालते हैं तो ये धीरे-धीरे पानी में घुलना शुरू होता है। अगर हमें मिट्टी को भुरभुरा बनाना है और तब इसका हम प्रयोग कैसे करेंगे और कितना करेंगे। देखिए, मिट्टी जो भुरभुरी होती है, जो उसके आपस में कण जुड़ते हैं, तो वो या तो जवांश पदार्थ की अच्छी मात्रा उससे जुड़ते हैं या कैल्शियम उसको भुरभुरा बना के रखता है। जवांश पदार्थों की मात्रा अच्छी होगी तो मिट्टी भुरभुरी बनी रहेगी, या कैल्शियम होगा तो भुरभुरा बना रहेगा। यहाँ कार्बोनेट की बात नहीं हो रही है, कार्बोनेट बाइकार्बोनेट से समस्या हो सकती है। कैल्शियम जो होता है वो भुरभुरा बना के रखता है। तो अगर मिट्टी में बहुत ज़्यादा क्ले हो रही है, चिपचिपी हो रही है, तो ऐसी स्थिति में हम जिप्सम को डाल सकते हैं और ये जिप्सम मिट्टी को भुरभुरा बना के रखता है। और इसके अलावा जब ये पानी में घुलता है तो दोनों ही पोषक तत्व इससे मिलते हैं, कैल्शियम भी मिलता है, कैल्शियम प्लस प्लस आयन में टूट जाता है और सल्फर जो है सल्फेट आयन में टूट जाता है। अब यही दोनों तत्व जो है पौधों को मिलते हैं और सभी फसलों के लिए ये आवश्यक पोषक तत्व हैं। खास तौर से जो सल्फर मिलता है तो जो हमारी तिलहनी फसलें हैं, जैसे सरसों है, मूंगफली है, सोयाबीन है, कुसुम है, तो जितनी हमारी ऑयल सीड क्रॉप है जिसमें तेल निकलता है, उनके लिए सल्फर बहुत ज़्यादा जरूरी होता है। वैसे तो सल्फर सभी फसलों के लिए जरूरी है, लेकिन खास तौर से तिलहनी फसलों के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो ऐसी फसलों में तो हमें जिप्सम डालना चाहिए ताकि सल्फर जो गंधक जो ये तत्व उसको मिलता रहे। तो ऐसी मिट्टियों में जहां हमको भुरभुरा बनाना है वहां हम जिप्सम को डाल सकते हैं।
या हमें सल्फर देना है, वहाँ सल्फर की आवश्यकता अधिक है फसल को, जैसे मैंने बताया तिलहनी फसल है, दलहनी फसल को भी सल्फर की अधिक आवश्यकता होती है। तो ऐसी स्थिति में हम जिप्सम का प्रयोग कर सकते हैं। तो हमें यहाँ पे जो काम है जिप्सम का, वो मिट्टी को भुरभुरा बनाना और पोषक तत्वों के लिए प्रदान करना होता है ताकि पौधों को कैल्शियम और सल्फर मिल सके। इसके लिए जो जिप्सम की जो मात्रा होती है वो 80 किलोग्राम प्रति एकड़ पर्याप्त होती है। 80 किलोग्राम प्रति एकड़ जिप्सम आप डालें और बुआई के समय जब अंतिम जुताई कर रहे हैं मिट्टी में मिला दें, लेकिन नमी होनी चाहिए। तो ये जब पानी देंगे, सिंचाई देंगे तो पानी के साथ ये धीरे-धीरे घुलेगा और घुलने के बाद ये कैल्शियम देगा और पानी में घुलता रहेगा, कैल्शियम भी घुलेगा, सल्फर भी मिलेगा, सल्फेट भी घुलेंगे और ये जड़ों के माध्यम से पौधे में मिल जाएंगे और पौधों की वृद्धि अच्छी होगी, साथ-साथ मिट्टी भी अच्छी बनेगी। तो ऐसी स्थिति में ये मिट्टी को भी अच्छा रखता है और फसल को भी अच्छा रखता है। तो अगर हमको पोषक तत्वों के रूप में देना है कि हमें कैल्शियम की सप्लाई करनी है या सल्फर की सप्लाई करनी है या मिट्टी को भुरभुरा बना के रखना है, तो ऐसी स्थिति में 80 किलोग्राम कैल्शियम जिप्सम प्रति एकड़ पर्याप्त होता है। आप इसको बुआई के समय डाल सकते हैं। तो ये पोषक तत्वों के लिए बहुत अच्छा है। दूसरा ये हो सकता है कि हमारी भूमि में सोडियम बहुत ज़्यादा है, क्षार बहुत ज़्यादा बन रहा है, सोडिक सॉइल है, क्षारीय हो रहा है और सोडियम बहुत ज़्यादा होने की वजह से हम इसको प्रयोग करते हैं। तो सोडियम को कम करना, को कम करने के लिए तब हम इसको जिप्सम का प्रयोग करते हैं। और एक्चुअल में होता क्या है कि जब सोडियम मिट्टी में ज़्यादा हो जाता है तो मिट्टी की पीएच बहुत ज़्यादा हो जाती है, साढ़े आठ, आठ से ऊपर ज़्यादा लगती है, जिससे पोषक तत्व भी नहीं मिलते बहुत सारे और सूक्ष्मजीव भी अपना काम करना बंद कर देते हैं। मिट्टी के अंदर क्षार बहुत ज़्यादा बनने लगता है, जड़ें छोटी रह जाती हैं, फसलों की वृद्धि होती नहीं है। और सोडियम ज़्यादा होने से क्या होता है, मिट्टी के कण आपस में दूर दूर फैल जाते हैं, तो मिट्टी पूरी फैल जाती है, इस अवस्था में रहती, भुरभुरी नहीं रहती और मिट्टी कॉम्पैक्ट हो जाती है। सिंचाई का पानी दें, बारिश का पानी दें, वो नीचे जाता नहीं है और मिट्टी की जितनी भौतिक दशा है, फिजिकल कंडीशन पूरी तरह से खराब हो जाती है। मिट्टी के अंदर वायु संचार कम हो जाता है, वाटर होल्डिंग कैपेसिटी, नमी को रोकने की क्षमता कम हो जाती है, वायु ऑक्सीजन अच्छी नहीं रहती, जिससे सूक्ष्मजीव और जड़ें दोनों ही अपना काम करना बंद कर देते हैं। कुल मिलाकर के मिट्टी की दशा बहुत खराब हो जाती है सोडियम की वजह से। तो अब ये सोडियम हमें हटाना होता है मिट्टी में से। अब ये सोडियम अगर 15% से ज़्यादा होता है, विनिमयशील सोडियम जिसे हम ईएसपी कहते हैं, एक्सचेंजेबल सोडियम परसेंटेज, अगर ये 15% से ज़्यादा है तो आप समझिए आपकी मिट्टी में बहुत ज़्यादा खराबी आ गई है। इसको हमें कम करना चाहिए, आठ दस परसेंट, पाँच छः परसेंट तक हमें लाना चाहिए ताकि ये कम हो जाए। तो ऐसी दशा में जो सोडियम कैल्शियम सल्फेट से जो ये जिप्सम है इसी से हटता है, बहुत आसानी से हट जाता है। तो इस ऐसी स्थिति में आपको क्या करना है, पहले अपनी मिट्टी की जांच करानी है कि उसके अंदर सोडियम तो बहुत ज़्यादा नहीं है। अगर सोडियम बहुत ज़्यादा हो रहा है एक्सचेंजेबल, तब हमें जिप्सम प्रयोग करना है। अब इसका प्रयोग कैसे करना है, यहाँ पे हमें 80 किलोग्राम प्रति एकड़ नहीं डालना है, यहाँ हमें बहुत ज़्यादा डालना है। यहाँ मात्रा हमारी टन तक पहुँच सकती है, एक टन दो टन तक पहुँच सकती है।
ये मात्रा इस पर निर्भर करेगी कि हमारी ज़मीन में सोडियम कितना ज़्यादा है। अगर सोडियम जितना ज़्यादा होगा उतना ही आपकी मिट्टी को सुधारने के लिए इस जिप्सम की जरूरत पड़ेगी। एक तो यहाँ जिप्सम की मात्रा बढ़ानी पड़ेगी, दूसरा देने का तरीका बदलना पड़ेगा। इसलिए आप इस बात को पूरा अच्छे ढंग से समझिए। यहाँ पे हम क्या कर रहे थे, सिंपल मिट्टी को भुरभुरा बनाने के लिए हम क्या कर रहे थे, बुवाई के समय 80 किलोग्राम जिप्सम प्रति एकड़ के हिसाब से डाल रहे थे और हमारा काम हो जा रहा था। लेकिन यहाँ ऐसी स्थिति नहीं है, यहाँ हमको बहुत केयरफुली काम करना है। पहले हमें पता करना पड़ेगा कि हमारी जमीन में सोडियम कितना है, फिर उसकी एक कैलकुलेशन होती है, उस गणना के आधार पर हम पता करते हैं कि भाई इसमें इतना जिप्सम डालना है। तो आप ये मान के चलिए कि आपका 700-800 किलोग्राम प्रति एकड़ और प्रति हेक्टर भी हो सकता है ये, और प्रति एकड़ भी हो सकता है, ये निर्भर करेगा कि हमारी ज़मीन में सोडियम कितना है। तो ये मान के चल लीजिए कि एक टन भी हमको हेक्टर में डालना पड़ सकता है, ये आपकी मिट्टी पे सोडियम पे निर्भर करेगा। तो ये एक गणना है, उसके अनुसार डाल लीजिए। आप शुरू में 700-800 किलोग्राम प्रति हेक्टर के डाल करके प्रयास कर सकते हैं सोडियम को करने के लिए। तो पहले तो ये मात्रा है जो एक टन प्रति हेक्टर और दो टन प्रति हेक्टर तक हो सकती है, ये निर्भर करेगी सोडियम की मात्रा पर। अब इसका डालने का तरीका क्या है, देखिए हमारा जो काम है वो मिट्टी के कणों के ऊपर से सोडियम को हटाना है और पानी के साथ बहा करके जमीन के नीचे ले जाना है, ये हमारा काम है। तो इसका मतलब यह है कि पहले ये सोडियम हटेगा, कैल्शियम उसको हटाएगा और फिर सोडियम पानी में घुल करके नीचे जाएगा। तो अब देखिए, जैसे मैंने शुरू में बताया था, ये जिप्सम जो है पानी में धीरे धीरे घुलता है। तो इसका मतलब कि पहले ये घुले, फिर घुलने के बाद मिट्टी के अंदर पानी में घुले, घुलने के बाद मिट्टी के कणों पे जाए, मिट्टी के कणों से सोडियम को हटाएगा, सोडियम वहां से निकल के आएगा, फिर जो सल्फेट आयन है इनके साथ ये रिएक्शन कर लेगा सोडियम, फिर सोडियम सल्फेट बनाएगा, ये सोडियम सल्फेट पानी में घुल जाता है, फिर ये पानी के साथ नीचे जाएगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि हमको इसके लिए समय चाहिए। तो हम क्या करें, अपने खेत के चारों तरफ पहले बहुत अच्छी मेड़ बनाएं, बंड बनाएं, खेत की जुताई करें और फिर जिप्सम मिलाएं, जिप्सम बुरकें उसके ऊपर, फिर उसको अच्छी तरह से मिट्टी में मिला दें, एक हैरो करके, दो हैरो करके, फिर खेत में पानी भर के छोड़ दें। इसलिए छोड़ दें, जब पानी भरा रहेगा तब कैल्शियम उसमें घुलना शुरू होगा, धीरे धीरे घुलेगा, फिर वो वहां से मिट्टी कणों से सोडियम को हटाएगा, सोडियम पानी में आएगा, वो सल्फेट के साथ रिएक्शन करके सोडियम सल्फेट बनाएगा, फिर वो पानी नीचे जाएगा। तो इसका मतलब हमें पानी भर के रखना है। ये काम हमारा 20, 25, 30 दिन भी लग सकते हैं। तो जितना ज़्यादा सोडियम होगा उतना दिन हमें ज़्यादा लगेगा। ये एक या दो दिन का काम नहीं होता है, इसमें हमारे 15, 20, 25, 30 दिन भी लग सकते हैं। तो सबसे अच्छा ये होता है कि बारिश जब शुरू होती है उसके पानी को इकट्ठा कर लिया जाए, या हमें नहर का पानी मिल जाए, या हमें अच्छा ट्यूबवेल का पानी मिल जाए, तो हम ये प्रक्रिया को अपनाएं, जिप्सम को डालें। जितनी मैंने मात्रा बताई है वो कैलकुलेशन के हिसाब से होगी। पानी भर के छोड़ दें, पानी नीचे जाएगा, फिर पानी भर दें, फिर पानी नीचे जाएगा, फिर पानी भरें, फिर पानी नीचे जाएगा, तब ये सोडियम जो है सोडियम सल्फेट के रूप में जड़ों से नीचे चला जाएगा, तब आपकी मिट्टी का सुधार होगा। तो ये सुधार प्रक्रिया लंबा समय लेती है, छोटे समय में सुधार जल्दी आसानी से होते नहीं है, क्योंकि सोडियम को हटाना थोड़ा सा एक मुश्किल काम होता है।
फिर होता क्या है, ये द्वारा फिर से नीचे से आ जाता है सोडियम, तो आपको ये प्रक्रिया फिर दूसरे तीसरे साल अपनानी पड़ती है। तो ऐसी मिट्टी जहाँ सोडियम की अधिकता ज़्यादा हो रही है वहाँ ये समस्या बनी रहती है। इस समस्या का निदान यही है कि आप जिप्सम डाल के उसको सुधारते रहें। तो यहाँ अब आपको क्लियर हो गया होगा कि जिप्सम को हमें कैसे प्रयोग करना है। मिट्टी को भुरभुरा बनाने के लिए या हमें तिलहनी फसल को सल्फर के रूप में देना है तो उसके लिए हमें पहला प्रयास करना है। मिट्टी को हमें सोडियम कम करना है, उसको हमें सुधार करना है क्षारीय भूमि का, तो हमको फिर इस तरह से जो मैंने अभी बताया वो आपको देना पड़ेगा। पानी भर के खेत को जिप्सम को डाल करके मिट्टी में अच्छी तरह से मिला के कुछ दिनों तक पानी भर के छोड़ना पड़ेगा। जब पानी नीचे चला जाए फिर दोबारा पानी भर दीजिए ताकि पानी के माध्यम से वो नीचे जाता रहे। तो आपको समझ में आ गया होगा कि जिप्सम कितना महत्वपूर्ण है, जो हमारी मिट्टी को, हमारे पौधों को, सूक्ष्म जीवों की सक्रियता को बढ़ाता है। इसी से हमारी मिट्टी बहुत अच्छी होती है। जिन खेतों में जिप्सम प्रयोग किया जाता है वहाँ सोडियम को हटा करके मिट्टी को तो अच्छा ही करता करता है, मिट्टी के कणों की संरचना को भी बहुत अच्छा करता है। उससे मिट्टी में वायु संचार बढ़ता है, सूक्ष्म जीव अपना अच्छा काम करते हैं, जड़ों की वृद्धि बहुत अच्छी होती है। फसल को दो आवश्यक पोषक तत्व तो मिलते ही मिलते हैं, कैल्शियम भी मिलता है और सल्फर भी मिलता है। और सल्फर तो तेल बनाने में बहुत ज़्यादा सहायता करता है। तो अगर आप सरसों में, मूंगफली में इसका प्रयोग करते हैं तो उसमें तेल की मात्रा बढ़ती है। तो आशा है ये मेरी बात आपकी समझ में आई होगी। इन लेक्चर्स को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें, कृषि किसान प्लेलिस्ट जरूर देखें और अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।